कि अज़िए गुर्खा मैं दीपकराई आप सभी कस्वागत करता हूँ वीर गुर्खा वैफ टीबी के समसामायक मुद्दो को लेके एक कारिक्रम में जी हाँ ये कारिक्रम उन समसामायक विश्चों को लेकर है जो दारजलिंग पहाड तराई डुवार्स एवं कालिंपूंग जिले में रहने वाले लुगों की दशा और दिशा को तै करने वाला है जी हाँ हम बात कर रहे हैं जीटिये चुनाओं की इस बार के जीटिये चुनाओं में सबसे बड़ी जो हेरानी की बात है वह यह है की लिस्ट अब सारवजनिक हो चुकी है कि इसमें कितने उमीदवार मेदान में रहेंगे हाला कि अभी नामंगन पत्र वापस करने के लिए समय बचा हुआ है और कुल 45 सीटों के लिए अब तक 318 अब तक बोलना उचीत वेशे नहीं है 318 कुल लोगों ने अपना नामंगन पत्र भरा है जिसमें हम आपको जानकरी के लिए बता दे कि ओल इंडिया त्रणमूल कांग्रिस ने 10 सीटों पर और वही नैशनल जो अपना कांग्रेस है इंडिया नैशनल कांग्रेस उन्होंने भी लगबग 5 सीटों पर साथी साथ CPIM जो है उन्होंने 12 सीटों पर अपने उमिद्वारों की गोशना की है साथी साथ अगर बात की जाए भारत्य गुर्खा परजतंत्रिक मोर्चा की तो उन्होंने अपने कुल 35 परात्यों के साथ 36 सीटों पर नामांकन भरा है वही अगर बात की जाए तो निर्दिलियों की संख्या बहुत ही अधिक अपकी बार नजर आ रही है वहीं अगर पूरी चर्चा को हम आगे बढ़ा है उससे पहले आपको यहाँ बताना बेहद जरूरी है कि इस लिस्ट को आने और देखने समझने के बाद यहाँ तय है कि अनित हपा की पार्टी भारत्य गोर्खा परजातांत्रिक मोर्चा और हील टीमसी ओल इंडिया त्रिडमूल कांग्रिस के नाम से इस बार मेदान में है उनके बीच कहीं न कहीं जो बहुत पहले से चर्चा का माहूल था कि कहीं न कहीं 35 प्लस 10 का गड़ित यहाँ पे होगा और तकरीबन लिस्ट आ चुकी है अब यह पूरी तरह से इसपस्ट हो चुका है कि भारत्य गोर्खा परजातांत्रिक मोर्चा एवं त्रिडमूल कांग्रिस की बीच में एक गुप्त समझोता यह गुप्त गड़बंदन भी कहे तो कोई गलत नहीं होगा आखिर क्या वज़ा थी अमर लामा जो उनके महासचीव है बारत्य गोर्खा परजातांत्रिक मोर्चा के उनके भी कई एसे वीडियो वयान आये जिनमें उन्हों ने सीना ठोकते वे कहा कि गड़बंदन का सवाल नहीं कुल 45 सीटों पर उनके उम्मिद्वार खड़े होंगे लेकिन जिस तरह से नामंकन भरने का अंतिम दिन करीब आता रहा वही यह गड़बंदन का एक नया समिक्रण आज हम सब के सामने इसपस्ट हो चुका है हील टीमसी ने केवल दस सीट दिये तभी समझना चाहिए था कि आखिर पहाड में 45 सीटों में केवल 10 सीटों पर ही उन्हों ने अपने उमिद्वारों का नाम क्यों दिया हाला कि कई ऐसी सीटे हैं जिसमें आपसी सहमती बनने के बाद एक दूसरे के खिलाफ उमिद्वार को नहीं उतारा गया है हाला कि दारजली का जो एक सदर की एक सीट है वहां पर भारते गुर्खा पज़ात आंतरिक मोर्चा और त्रडमुल कांगरेशन ने अपने उमिद्वारों को वहां मेदान पे उतारा है वहीं अगर दिगजों की बात की जाए जिस तरह से अमर लामा है अनित थापा है और वहीं बिनोय तामंग है उनके आपसी ट्यूनिंग के चलते एक दूसरे खिलाफ उन्होंने किसी प्रार्टी को खड़ा नहीं किया है आखिर क्या वजह थी कि जनता के समक्ष बहुत पहले से ही अगर गड़बंदन की बात करनी चाहिए थी वह नहीं हो पाया क्या आखिर कारण था कि उनको मन में कहीं नहीं ऐसा लगने लगा कि इस गोशिद गड़बंदन को यदी जनता के सामने प्रस्तूत करके चुनाओं की मेदान पे उत्रा जाए तो एंटी कॉलकाता जो एक सिम्टम्स और एक बहुत ही इमोशनल एक मुद्दा हमेशा पहाड में रहा है एक नकरात्मक छवी को लेके कोलकता की हमेशा से पहाडों की जनता ने इस पस्ट तोर से बहुमत या वोट कभी भी नहीं दिया है अगर हम बात करें कि अनित थापा की पार्टी की भारत्य गुर्खा प्रजातांत्रिक मोर्चा की तो सबसे चोकाने वाले घटन करम में कालिंपूंग के वरतमान विधायक रुदेन लिप्चा जी हां रुदेन लिप्चा भी इस बार जीटिये के सबासद बनने के लिए मेदान में हैं हाला कि यह उनका संवेदानिक अधिकार है अगर वह चुनाओ जीतते हैं तो उनके पास एक कठिन सी इस्तिती होगी कि वह अपनी विधाई का छोड़े या सबासद बने रहें देखिए कही न कहीं पाड़ों में बुद्धी जीवी पत्रकारों की बीच में यह भी कहीं न कहीं कानाफुसी का दोर चल रहा है कि रुदेन लिप्चा जीटिये चेर्मेन के लिए वेकल्पिक रूप से अपने आपको देख पा रहे हैं यदि ऐसी इस्तिती होती है कि अनिथापा दोनों सीटों से हार जाए तो ऐसी इस्तिती में उनकी पार्टी की तरफ से रुदेन लेप्चा सर्वे सर्वा बनके उभरेंगे और जीटिये चेर्में के लिए हो सकता है कि वह लोबिंग भी करे हाला क चुनाओ जीतना पड़ेगा इसके लिए और महज 36 जो उनके 35 लोग है प्रार्टी है वह 36 सीटों पर चुनाओ लड़ रहे हैं 36 सीटों में लगभग बहुमत साबित करने के लिए उनको 23 सीटों पर विजय श्री हासिल करनी पड़ेगी तुर्मुल कांग्रेस कितने सीट ल जरूर कर दी कि जिस तरह से गड़बंदन में वह उतरे हैं उससे कहीं न कहीं एक खुला सा मेदान और एक आसान बैटिंग का पिछ उन्होंने हमरु पार्टी के लिए पेश कर दिया है हमरु पार्टी ने जिस तरह कहा ता कि सभी 45 सीटों में वह उम्मिद्वार को उतारे हैं कहीं न कहीं उस फैक्टर को बहुत दूर हमरु पार्टी ने कर दिया अब बात यहां पर आती है कि अगर दार्जिलिंग पहाड में इस सरह की राजनिती चलती रहे जहां पर एक तरह से गड़बंदन जैसा मसोदा दो पार्टी के बीच में उनके प्रार्थियों की सू करने में सक्षम रहें कहीं न कहीं अब वजूद अस्तित्व की लड़ाई इन दो पार्टियों के बीच में हैं भारत्य गुर का प्रजतांत्रिक मोर्चा के लिए सबसे बड़ी दिक्कत आने वाले समय में साइलेंट मेजूरिटी का उनके खिलाफ हमेशा होना रहेगा क्य चुनाओं में भी यही साइलेंट वोटर्स का सपोर्ट रहा जिसके कारण उन्हों ने एक अद्वित्य जीत हासिल की अगर यू कहें कि चोका दिया उनकी जीत ने पाड़ की राजनीती करने वाले पंडीतों को तो इसमें कोई गुरेज नहीं करना चाहिए डार्जिलिंग में एक तरह से वह एक आदर्श राजनीती का नारा लेकर चुनाओं में आते हैं और जीटिये चुनाओं के लिए सारी चीजें अंतसमाय तक देखने के बाद जिस तरह से उनके रणिती कारों ने रणिती बनाई और अंतिम दो दिनों में जिस तरह से सभी 45 सीटों में देखने समजने बूझने के बाद उन्होंने अपने परार्टियों को उतारा यह अपने आपमें उनके संग्ठन का बड़ा होता अस्तित्व नज़र आता है कि अगर देखा जाये अन्यपार्टियों के लिए गोरखा जन्मुक्ति मोर्चा जी निलिफ भारतिय जन्ता पार्टी सीपी आरेम बज्जे से बड़े दल इस बार मेदान से नदारत है अब बड़ा सवाल यह है कि साइलेंट मेजुरूटी जिनको कहा जाता है साइलेंट जो एक वोटर से बहुत बड़ा एक तपका है साइलेंट मेजुरूटी इसलिए उनको कहना उचीत रहेगा क्योंकि वोटर से ही तै करते हैं कि किसको जिताना है किसको नहीं जिताना है अगर यह साइलेंट मेजरूटी के रूप में बैंक के तोर पे जमा मत दाता अगर किसी पार्टी को सपोर्ट करते हैं तो निश्वित रूप से उस पार्टी का जीतना तैय है अब तक 2019-2021 में पहाड की जनता ने देखा कि अनित थापा के गोर्खा जर्मुक्ति मोर्चा पार्ट टू और भारते गोर्खा प्रजतांतिरिक मोर्चा के वरतमान नगर निकायों के चुनाओं के नतीजे कहीं नखहीं परिशान सा कर देता है एक बात और इस पस्ट है कि जिस तरह से इस बार के जीटिये चुनाओं से लोगों को बहुत कुछ उम्मीदे तो नहीं है जीटिये का लोग दबे जुबान में विरोध जरूर करते हैं लेकिन कहीं खहीं अब तक 2011-12 से लेके 2022 लगबग एक दशक का समय निकल चुका है कहीं न कहीं इस जीटिये को जो डेवलोप्मेंट एजिंसी के रूप में इस्थापित करने का अणान जो संकल्प आजे एड़वर्ड ने फेस्बुक लाइव के माध्यम से आकर किया है कहीं न कहीं इससे एक इमोशनल राजनीती पहाड में शुरू हो गई है देखिए दो चीजे हैं यहां पे आजे एड़वर्ड सदेव से पहाड की रगरक से वाकिफ है और वह इमोशनल तरीके से किस तरह से अपने मैसेज को करवे करना है वह बहतर समझते हैं वही अगर बात की जाए भारत्य गोर्खा प्रजत अंत्रिक मोर्चा का तो उन्होंने हमेशा पहले दिन से ही इस्टेंड रखा है कि वह किसी भी सूरत में इमोशनल भावनात्मक राजनीती नहीं करेंगे लेकिन सबसे बड़ा सत्य यह है कि पहाड के अधिकतर लोग गोर्खा समाज से है अन्यसमुदाय से है सबी के सबी लोग बहत भावनात्मक अपने आपको पाते हैं हर मुद्दो पे भावनात्मक लोग है वही इस चुनाओं में मददाता है कही न कहीं एक बड़ा कारण है कि अब उनको समझ में आने लगा है कि अनित थापा भी अपने जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं राज्य सरकार उनकी लाइन के बहार जाके क्रॉस करते हुए गोर्खा लेंड के मुद्दे पर गोर्खा लेंड के लिए एक निर्माण समीती जी रहे है इसको आप नकारो या इसको स्विकारो लेकिन यह खबरों की सुरुक्यों में बना हुआ ही है अब अगर हम अंत में आपसे यह कहना चाहे कि जिस तरह से दारजिलिंग पहाड में जीटिये को वाकई संचालित करना चाहिए था और एक एक्जांपल सेट करना एवं उनके बच्चों को भविश्य में एक अच्छा सुनहेरा एक रस्ता तयार करके जीटिये एक शशक्त भूमिका में वाकई एक डेवलोप्मेंट एजिंसी बन कर दिखाती। बड़े आशानवी थे। कहीं न को लगता है कि केंदर सरकार को एक पार्टी बनाकर जीटिये चुनाओं को रोका जा सकता है। तरिक यह गिंती है। और वहीं जिस तरह से 35 प्लस 10 का पॉर्मूला शुरू में सुनने में आ रहा था। उसी तरह से ओल इंडिया तर्मूल कांगरिस ने भी दस उम्मीदवारों को बेदान में इस बार उतारा है। क्या होता है आने वाला भरुष्य बताएगा लेकिन कहीं न कहीं हमरोपार्टी के लिए एक आसान सी रह भारत्य गूर्खा प्रजात अंत्रिक मोर्चा और ओल इंडिया तर्मूल कांगरिस के रणिती कारू ने छोड़ दी है। रणिती बहतर के लिए बनाये जाता है लेकिन यह रणिती अब जनता के समक्ष आने के बाद भारत्य गूर्खा प्रजात अंत्रिक मोर्चा के लिए जनता के पूछे गए सवालों का जवाब देना वाकि आने वाले समय में मुश्किल होगा। जब उन्होंने जनता के बीच में मीडिया के समक्ष आकर कहा था कि गडबंद जैसी कोई बात नहीं है वह 45 समस्टियों से ही चुनाव लड़ेंगे। आकर क्या मजबूरी थी भारत्य गोर का प्रजातांत्रिक मोर्चा की एन वक्त में उनको केवल 35 प्रार्तियों को 36 सीटों से उतारने की आवशक्ता पड़ी। दीतर क्या खेल खेला गया खेला जा रहा है यह तो चुनाव में नतीजे आने के बाद यदी चुनाव हुए इस पस्ट हो पाएगा तब तक के लिए आगे कई खबरे श्रिंकला के रूप में जीट ये चुनाव दारजिली पहाड की राजनीती से ओत प्रोध घटनाओं से सम्मंदित लगातार हम आप तक पहुचाते रहेंगे वीर गोर्खा वैब टीवी को सुनने और उसको सब्सक्राइब करने की भी वीर गोर्खा वैब टीवी के माध्यम से दीपकराई जो संपादक हुम है इस मीडिया हाउस का आप समक्ष्व एक छोटी से अपील करता है कि इस खबर को जादा सदा शेर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें यहाँ आपकी आवाज है गोर्खा समाज की आवाज है समसामा एक मुद्दो पर लगातार कहने सुनाने वाली एक मीडिया हाउस के रूप में वीर गोर्खा वैब टीवी सदेव आपके सामने गर्मा गर दिखते हैं अगली बार एक नई श्रिंकला के साथ जैहिंद जैगुर्खा